एक शीर्ष प्राप्त होने की प्रायिकता जो है से आपका कितना होगा? ग्यारह बटा बीस। क्यों? क्योंकि एक शीर्ष जो है से कितने बार आया है? तो दो सौ पचहत्तर बार। दो शीर्ष आने की प्रायिकता जो है से कितना हो गया? तो दो शीर्ष आने की प्रायिकता जो है आपका इक्कीस बटा सौ आ गया। और कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता हमने निकाला कितना आया? छह बटा पच्चीस। मतलब कुल प्रायिकताओं का योग कितना हो गया? एक हो गया। कुल प्रायिकताओं का योग कितना होता है? एक होता है। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रायिकता का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के बताऊंगा। इससे पहले वाले वीडियो में हमने ताश के बारे में, ताश के ऊपर प्रायिकता का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, दो लूडो को पासा को एक साथ फेंका जाता है तो उससे जो है से कुल परिणामों की संख्या कितना होता है, प्रायिकता का सिद्धांत, इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने तीन वीडियो में बताया है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर उस वीडियो को देख लें ताकि ये प्रायिकता का क्वेश्चन जो है आपको पूरी तरह से समझ में आए। तो चलिए मैं यहाँ पे एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को ले लेता हूँ। लेने के बाद मैं बनाऊंगा जैसे प्रायिकता निकलता है और इन क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको समझाने की पूरी प्रयास करूंगा कि प्रायिकता के अन्य सभी प्रश्न जो है से कैसे बनाते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक प्रश्न ले लिया है, ये जो है से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके माध्यम से मैं बताऊंगा कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे और इस तरह के जो भी प्रश्न दिया रहेगा उसको हम कैसे बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया है, क्या दिया है? बोल रहा है कि दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर, दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर प्राप्त परिणाम जो है ये सारणी में दिया गया है। क्या दिया है? तो यहाँ बोल रहा है कि परिणाम जो है से एक शीर्ष, यानी दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर, यानी एक शीर्ष जो है से कितने बार आया? तो 275 बार। एक शीर्ष मतलब है हेड, यानी शीर्ष बोलेगा तो शीर्ष को हेड कहते हैं और टेल बोलेंगे तो टेल के मतलब होता है पृष्ठ। क्योंकि सिक्का में देखा कि ये सिक्का में जो है आपका भारत का जो फिगर होता है, भारत बोलते हैं, उसके बाद रुपया बोलते हैं हम लोग आम भाषा में, तो उसमें शीर्ष जो होता है, शीर्ष जो होगा उसी को बोलते हैं हेड, यानी हेड होगा, हेड को ही शीर्ष कहते हैं और टेल को बोलते हैं पृष्ठ। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि एक शीर्ष कितने बार आया? दो सौ पचहत्तर बार, और दो शीर्ष कितने बार आया? तो 105 बार, और उसके बाद जो है कोई शीर्ष नहीं आया, कितने बार? 120 बार। यानी कहने का मतलब है कि जब दो सिक्कों को उछाला जाता है तो यानी 500 बार, तो 500 बार उछालने के बाद जो है से क्या है कि 275 बार जो है से एक शीर्ष, यानी एक शीर्ष मतलब है कि एक मतलब एक शीर्ष मतलब है कि दो सिक्कों में, यानी दो सिक्कों में 275 बार ऐसा हुआ कि एक शीर्ष आया था, यानी एक सिक्के में जो है से शीर्ष आया है। उसके बाद जो है से दोनों में शीर्ष आने वाली कितने बार है? तो यानी 105 बार। उसके बाद जो है से कोई शीर्ष नहीं आया 120 बार। तो चलिए यहाँ पे बोल रहा है कि इसमें प्रत्येक घटना की प्रायिकता निकालें एवं जांचें कि कुल प्रायिकताओं का योग एक है। यानी कहने का मतलब है कि दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर यह परिणाम जो है से यहाँ पे दिया है और इसमें बोल रहा है कि इसमें प्रत्येक घटना की प्रायिकता निकालना है और क्या करना है तो जांचना है कि कुल प्रायिकताओं का योग कितना होगा, एक।
इसके पहले वाले वीडियो में हमने बताया था प्रायिकता वाले में कि कुल परिणामों की कुल कुल प्रायिकताओं का योग जो है से एक होता है, निश्चित घटना की प्रायिकता एक होता है और प्रायिकता का मान जो है से कभी एक से बड़ा नहीं होगा, यानी ज़ीरो से लेकर के एक तक होगा, ज़ीरो से लेकर के एक तक होगा, माइनस में नहीं होगा। निश्चित घटना की प्रायिकता एक होता है और अनिश्चित घटना की प्रायिकता ज़ीरो होता है। यहाँ पे बोल रहा है कुल प्रायिकताओं का योग, तो कुल परिणाम कुल प्रायिकताओं का योग भी एक ही होगा क्योंकि एक से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो चलिए मैं इसको सॉल्व करता हूं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, बोल रहा है कि दो सिक्कों को 500 बार उछाला जाता है, ठीक है। तो दो सिक्कों को 500 बार उछाला जाता है, तो यहाँ पे लिखेंगे दो सिक्कों को, दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर कुल परिणामों की संख्या, यानी कुल परिणामों की संख्या, तो कुल परिणामों की संख्या कितना होगा, तो कुल परिणामों की संख्या ही जो है पाँच सौ बार होगा, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि दो सिक्कों को 500 बार उछाला जाता है, तो दो सिक्कों को जब 500 बार उछालेंगे तो यानी यहाँ पे कुल परिणामों की संख्या कितना हो गया 500 बार, यानी यहाँ पे जो है पाँच सौ बार जो है घटना घट रहा है। तो यहाँ पे लिख दिए हैं कि दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर कुल परिणामों की संख्या कितना होगा 500। अब देखिए बोल रहा है कि यहाँ पे क्या बोल रहा है कि यहाँ पे एक शीर्ष, यानी एक शीर्ष कितना आया दो सौ पचहत्तर, तो बोल रहा है कि प्रत्येक घटना की प्रायिकता निकालें, यानी कहने का मतलब है तथा यहाँ पे एक शीर्ष तथा एक शीर्ष की संख्या, एक शीर्ष की संख्या, तो एक शीर्ष की संख्या कितना हो गया, तो एक शीर्ष की संख्या जो है कितना है दो सौ पचहत्तर, यह हो गया। अब चलेंगे इसलिए एक शीर्ष होने की प्रायिकता, यानी एक शीर्ष आने की प्रायिकता, एक शीर्ष आने की प्रायिकता, तो एक शीर्ष आने की प्रायिकता क्या होगा, तो जैसा कि हम जानते हैं कि अभिप्रयोगों की संख्या जिसमें घटना घटी है बटा अभिप्रयोगों की कुल संख्या, यानी कहने का मतलब बोल रहा है यहाँ पे क्या बोल रहा है कि 275 बार जो है क्या एक शीर्ष आया, यानी कहने का मतलब 500 बार उछाला गया है, और 500 बार उछाला गया है तो यहाँ पे कुल परिणामों की संख्या कितना होगा 500 होगा। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि एक शीर्ष, यानी एक शीर्ष जो है से कितना बार आया दो सौ पचहत्तर बार, तो वही हमने यहाँ पे लिख दिया दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर कुल परिणामों की संख्या कितना होगा 500। और यहाँ पे चल रहे हैं कि यहाँ पे तथा एक शीर्ष की संख्या, एक शीर्ष की संख्या मतलब कि एक शीर्ष यानी दो सिक्कों को जब 275 बार में एक, एक, एक सिक्का में ही शीर्ष आया है, यानी 275 बार ऐसा हुआ है कि सिर्फ और सिर्फ जो है एक ही सिक्का में जो है शीर्ष आया है, यानी एक सिक्का में शीर्ष आया, बाकी में जो है क्या होगा पृष्ठ आया होगा, यानी दो छहत्तर बार ऐसा घटना घटा है। तो वही चलेंगे एक शीर्ष आने की प्रायिकता। तो एक शीर्ष आने की प्रायिकता क्या होगा? तो यानी अभी प्रयोगों की संख्या जिसमें घटना घटी है, यहाँ पे लिख सकते हैं अभी प्रयोगों की संख्या जिसमें घटना घटी है बटा अभिप्रयोगों की कुल संख्या। तो आप जो है वहाँ पे लिख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ अभिप्रयोगों की कुल संख्या जिसमें घटना घटी है, तो घटना जो है किस पे घट रही है? तो एक शीर्ष पे। तो एक शीर्ष पे घट रही है तो यानी कहने का मतलब है कि एक शीर्ष निकालने की प्रायिकता, तो एक शीर्ष जो है कितने बार आया है? तो दो सौ पचहत्तर बार, तो दो सौ पचहत्तर और बटा कितना हो जाएगा? पाँच सौ। यह हो गया, यानी यहाँ पे जो है हो गया। अब इसको आप काटना चाहते हैं तो काट कर भी लिख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे काटूंगा इसको पाँच से, तो पाँच से काटिएगा पाँचा पच्चीस, यहाँ पे दो आएगा पाँच पचे पच्चीस, इस तरह से आएगा। पाँच से इसको भी काटेंगे दस पचे पचास और यहाँ पे सौ होगा। फिर इसको पाँच से काटेंगे, पाँच से काटेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा? ग्यारह पचे पचपन, और पाँच से काटिएगा तो कितना आएगा? बीस पचे सौ। यह हो गया। यानी कहने का मतलब है कि यहाँ पे फाइनल आंसर आपका हो गया ग्यारह बटा बीस। यानी कहने का मतलब है कि एक शीर्ष प्राप्त होने की प्रायिकता जो है से आपका कितना होगा? ग्यारह बटा बीस। क्यों? क्योंकि एक शीर्ष जो है सिर्फ एक शीर्ष जो है से कितने बार आया है? तो दो सौ पचहत्तर बार। तो चलिए यहाँ पे यह हो गया। चलते हैं दूसरा में। दूसरा में बोल रहा है कि दो शीर्ष आने की प्रायिकता, तो यहाँ चलेंगे दो शीर्ष आने की प्रायिकता, दो शीर्ष आने की प्रायिकता, तो दो शीर्ष आने की प्रायिकता, तो दो शीर्ष आने की प्रायिकता मतलब है कि यहाँ पे दो शीर्ष आने, दो शीर्ष जो है से कितने बार आया है? तो दो शीर्ष जो है से यहाँ पे 105 बार आया था, 105 और बटा में कुल परिणामों की संख्या कितना बार है? तो यानी है 500 बार, तो ये 500 हो गया। यहाँ भी जो है आपका कटेगा तो इसको भी काटेंगे, यानी बटा के रूप में जो भी आपका प्रायिकता का मान आएगा अगर कटेगा तो उसको सबसे पहले काट करके छोटा करेंगे और वही आंसर आपका होगा। देख रहे हैं कि यहाँ से 105 है तो ये जो है से काटेंगे इसको पाँच से, तो पाँच से काटिएगा पाँच दूनी दस और यहाँ पे एक आएगा। पाँच से काटिएगा सौ को तो यहाँ पे आएगा कितने बार में? पाँच दूनी पाँच दहा पचास, यानी सौ बार में कटेगा। यानी यहाँ पे कितना आ गया? इक्कीस बटा सौ, ये आपका हो गया, यानी इक्कीस बटा सौ हो गया। यानी कहने का मतलब है कि दो शीर्ष आने की प्रायिकता जो है से कितना हो गया? तो दो शीर्ष आने की प्रायिकता जो है आपका यहाँ देख रहे हैं कि दो शीर्ष कितने बार आया था? 105 बार। यहाँ पे कुल परिणामों की संख्या कितना है? सौ है। तो यहाँ पे हो गया आपका 105 बटा सौ, यानी काटेंगे तो इक्कीस बार में कटेगा, ये जो है सौ बार में कटेगा, तो यानी कितना आ गया? इक्कीस बटा सौ आ गया। अब बोल रहा है कोई शीर्ष नहीं, यानी कहने का मतलब है कि कोई शीर्ष कितने बार नहीं आया है? 120 बार, यानी 120 बार ऐसा हुआ है कि कोई शीर्ष नहीं आया है, बल्कि क्या आया होगा? तो यानी ये जो है आपका शीर्ष नहीं आकर के पृष्ठ आया होगा। यानी 120 बार ऐसी घटना घटा जिसमें एक भी सिक्का में, यानी दोनों में से किसी में भी शीर्ष नहीं आया है। तो चलेंगे तथा, तथा लिखेंगे कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, तो कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता। तो कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, देख रहे हैं कि कोई शीर्ष कितने बार नहीं आया है तो 120 बार, तो वही लिख देंगे 120, जिसकी घटना घट रहा है उसकी संख्या 120 और बटा जो है सो टोटल कितना 500 है यहाँ पे, तो 500 हो गया। अब ये जीरो से जीरो कैंसिल, अब काटेंगे इसको तो छः से काटिएगा, छः दूनी बारह, पच्चीस दूनी कितना होगा पचास, तो छः बटा कितना आ गया पच्चीस, यह हो गया। यानी कहने का मतलब कि यहाँ पे तीनों घटनाओं की प्रायिकता हमने निकाल दिया है, क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि प्रत्येक घटना की प्रायिकता निकालना है और प्रत्येक घटना की प्रायिकता निकालने के बाद बोल रहा है कि सभी सभी प्रायिकताओं का योग, यानी जांचना है कि सभी प्रायिकताओं का योग सही में होता है या नहीं होता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि जितने भी प्रायिकता होगा यानी सभी प्रायिकताओं का योग जो है कितना होता है, एक होता है, क्योंकि प्रायिकता का मान जो है अधिकतम एक होगा और मिनिमम में कितना होगा, जीरो होगा, कभी माइनस में नहीं होगा, कभी एक से बड़ा भी नहीं होगा। तो ये आपका हो गया यानी तीनों प्रकार की, यानी कहने का मतलब है कि एक शीर्ष आने की प्रायिकता हमने निकाला कितना आया ग्यारह बटा बीस, दो शीर्ष आने की प्रायिकता हमने निकाला कितना आया इक्कीस बटा सौ, और कोई शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता हमने निकाला कितना आया छः बटा पच्चीस। अब जो बोल रहा है कि यहाँ पे क्या करना है कि जांचना है हमको, क्या जांचना है, जांचें कि कुल प्रायिकताओं का योग एक होता है। तो चलेंगे जांचेंगे, लिखेंगे चेक, यहाँ पे चेक करना है, चेक करना है, क्या करना है चेक, तो चेक करना है आपको कि कुल प्रायिक कुल प्रायिकताओं का योग, तो लिखेंगे कुल कुल प्रायिकताओं का योग, कुल प्रायिकताओं का योग। तो कुल प्रायिकताओं का योग बोलेगा तो यहाँ पे देख रहे हैं कुल कितने प्रायिकता, कुल कितने प्रायिकता आया, तीन तरह का आया, यानी पहला में आया आपको ग्यारह बटा बीस, दूसरा में आया इक्कीस बटा सौ और तीसरा में आया छः बटा पच्चीस। अब चलेंगे सबको यहाँ पे जोड़ेंगे, तो सबको जोड़िएगा, देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या करना है कि तीनों के एलसीएम लेंगे, तो तीनों के एलसीएम लीजिएगा तो यहाँ पे देख रहे हैं कि सबका एलसीएम जैसे कितना होगा सौ आएगा। अब देख रहे हैं कि बीस से काटिएगा सौ को, बीस पच्चीस सौ, पाँच बार में काटेगा, पाँच से करिएगा ग्यारह में ग्यारह पच्चीस कितना होगा पचपन, और प्लस का प्लस हो गया। देख रहे हैं कि सौ से सौ कटेगा एक बार में, एक से करिएगा इक्कीस में इक्कीस आएगा, प्लस का प्लस, पच्चीस से काटेंगे सौ को पच्चीस चौक सौ, चार बार में कटेगा, चार से करिएगा छः में तो चार छः कितना होगा चौबीस। अभी टोटल को जोड़ेंगे तो सभी को यहाँ पे जोड़ेंगे तो चौबीस देख रहे हैं, चार एक पाँच होगा, पाँच और पाँच दस होगा, दस का जीरो, देख रहे हैं चार पाँच नौ, नौ एक दस, दस होगा यहाँ पे, बाटा में कितना आ गया सौ, सौ से सौ को काटिएगा एक बार में कटेगा, यानी कहने का मतलब एक हो गया। ये आपका हो गया चेक्ड, लिख देंगे चेक्ड यानी जांच हो गया, यानी कहने का मतलब कुल प्रायिकताओं का योग कितना हो गया एक हो गया। तो चलिए यहाँ पे जो है इस क्वेश्चन को मैंने बताया। अब इस क्वेश्चन में और क्या पूछ सकता था, तो इस क्वेश्चन में और भी पूछ सकता था कि 275 बार शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, यहाँ पे बोल रहा है कि 275 बार शीर्ष आया इसकी प्रायिकता, लेकिन बोलता 275 बार शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, तो 275 बार शीर्ष अगर नहीं आता तो क्या आता, यानी कहने का मतलब कि 275 बार जब शीर्ष नहीं आता तो इसका मतलब है कि क्या करते, कुल परिणामों की संख्या कितना 500 बार, यानी 500 में से 275 को घटाते हैं, घटाने के बाद जितना आता वो जैसे क्या आता, शीर्ष नहीं बल्कि पृष्ठ आता। तो आपको पूछता कि 275 बार शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता, यानी 275 में यानी 500 में से जो है 275 को घटा देंगे तो जो भी आएगा वो जो है आपका पृष्ठ आएगा, नहीं वो पृष्ठ आने की प्रायिकता पूछता।
तो ये जो है आपका चर्चा करेंगे आगे वाली वीडियो में, लेकिन इसके इस वीडियो में हमने जाना कि इस तरह के जो भी प्रश्न रहेगा उसको हम कैसे बनाएंगे, और हमने ये भी जांचा कि कुल पर्याय कुल प्रायिकताओं का योग कितना होता है, एक होता है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि मैथ आपको समझ में आया होगा।